शुगर की बीमारी में खाएँ ये चीज़ें और पाएँ हमेशा के लिए छुटकारा। जी हाँ दोस्तों, नमस्कार। आज की शाम में हम इस बात पर बात करेंगे कि हम क्या-क्या चीज़ें शुगर की बीमारी में खाएं जिससे हमें शुगर की इस बीमारी से छुटकारा मिल सकता है, निजात मिल सकता है। शाम में सबसे पहला काम मेरे चैनल को लाइक करना, सब्सक्राइब करना, बेल आइकॉन को प्रेस करना और शेयर करना। दोस्तों, सबसे पहली चीज़ है करेला। जी हाँ, ये जो करेला है ये इम्यूनिटी बढ़ाता है, सबसे पहली बात, और दूसरी बात ये आपको फिट बना के रखता है। करेले में इंसुलिन जैसी प्रॉपर्टी होती है जिसे हम पॉलीपेप्टाइड पी कहते हैं, जो कि इंसुलिन की तरह काम करता है और ब्लड शुगर लेवल को कम करता है। दोस्तों, करेले का आप जूस पीजिए, वो भी सुबह सुबह खाली पेट। ये सबसे सही तरीका है आपके diabetes को कंट्रोल करने का। एक करेला लीजिए, उसमें आधा कप पानी डालिए और उसका बढ़िया से ब्लेंड कीजिए, मिक्स कीजिए और उसको छान लीजिए और जूस बना के रोज़ सुबह खाली पेट लीजिए। दोस्तों, इसके बाद है जामुन, जो एक बहुत बड़ा चमत्कार है diabetes के पेशेंट के लिए। जामुन जितनी खाने में टेस्टी है उतनी ही इसके फ़ायदे हैं। इसमें 82% पानी होता है और 14.5% कार्बोहाइड्रेट होता है। जामुन में सबसे अच्छी जो चीज़ है वो है उसका बीज। जी हाँ, आप इस जामुन के बीज का पाउडर लीजिए, या तो आप जामुन के बीज को सुखा लीजिए और फिर उसके बीज को सूखने के बाद आप उसका पाउडर बनाइए, या फिर आप मार्केट में अवेलेबल जामुन के पाउडर को लीजिए। रोज़ सुबह इसको भी खाली पेट आप ले सकते हैं। आप अगर करेले का जूस ले रहे हैं तो एक दिन आप जूस लीजिए करेले का और एक दिन ये जामुन के बीज का पाउडर लीजिए। ये आपके शरीर में ब्लड शुगर लेवल को रिड्यूस करने में बहुत ही ज़्यादा कारगर उपाय है, ये मैं आपको लिख कर दे सकती हूँ। दोस्तों, इसके बाद है मेथी दाना। जी हाँ दोस्तों, मेथी दाने जो होते हैं ये आप 10 ग्राम गर्म पानी में भिगो दीजिए और रोज़ सुबह इसको खाली पेट लीजिए उस पानी के साथ। दोस्तों, ये टाइप 2 diabetes में बहुत ही कारगर है, बहुत ही ज़्यादा सफल प्रयोग रहा है। इसके बहुत सारे आर्टिकल्स और रिसर्च पेपर आज भी गूगल पर ऑनलाइन उपलब्ध हैं कि मेथी दाना diabetes में शुगर लेवल को कंट्रोल करता है। इसके बाद है दोस्तों दालचीनी। हिंदुस्तान के हर किचन में मिलने वाला ये मसाला शुगर को कम कर सकता है, कंट्रोल कर सकता है। सन 2006 में पहली बार ये साबित हुआ था कि दालचीनी शुगर को कंट्रोल करती है, ब्लड ग्लूकोज को कम करती है और साथ ही आपके कोलेस्ट्रॉल को भी कम करती है और आपको हार्ट अटैक से बचाती है। आप दालचीनी को मिक्सर में पीस लीजिए और रोज़ सुबह गर्म पानी के साथ एक चम्मच दालचीनी का ये पाउडर लीजिए। दोस्तों, आपने एक दिन करेले का जूस लेना है सुबह, एक दिन आपको जामुन के पाउडर को गर्म पानी के साथ लेना है और एक दिन दालचीनी के पाउडर को गर्म पानी के साथ लेना है। ठीक है दोस्तों।
इसके बाद है दोस्तों गार्लिक। जी हाँ, लहसुन जो आपके घरों में हर रोज़ मिलता है। दोस्तों ये लहसुन को हम जानते हैं कि इससे ब्लड प्रेशर कम होता है, कोलेस्ट्रॉल कम होता है, लेकिन सन 2014 में एक स्टडी हुई जिसमें ये पाया गया कि ये आपके शरीर में ब्लड शुगर लेवल को भी कंट्रोल करता है, ये आपको कैंसर से भी बचाता है। तो आप चाहें तो ये लहसुन दिन में तीन से चार कलियां या तो कच्ची खा सकते हैं या फिर आपके खाने में ज़्यादा से ज़्यादा इनको शामिल कर सकते हैं, जिससे आपके शरीर में ब्लड ग्लूकोज लेवल कंट्रोल रह सके। इसके बाद है दोस्तों ऑलिव ऑयल। जी हाँ, ऑलिव ऑयल जो है वो कोलेस्ट्रॉल के रिस्क को भी कम करता है और ब्लड ग्लूकोज लेवल को भी कंट्रोल करता है। ये टाइप टू diabetes में बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। आपको करना ये है कि आपके खाने के आधे घंटे पहले एक खीरा, एक टमाटर, एक गाजर जो ज़्यादा मीठी नहीं होनी चाहिए और दो तीन हरी प्याज, वो हरी पत्तेदार प्याज, इनको सबको काट के रखना है और उसके ऊपर एक चम्मच ऑलिव ऑयल डालना है और फिर वो सलाद रोज़ खाने के आधे घंटे पहले खाना है। ये आपके ब्लड ग्लूकोज लेवल को कम करेगा और आपको कोलेस्ट्रॉल से भी बचाएगा।
अमेरिकन स्टडीज़ के मुताबिक अगर आप 10 M L apple cider vinegar को 40 एम एल चालीस एम एल पानी के साथ डाइल्यूट करते हैं और इस मिक्सचर को आप खाना खाने के 15 मिनट बाद लेते हैं तो आपका ब्लड शुगर लेवल नॉर्मल की तरफ जाएगा। जी हाँ दोस्तों, ये आपके ब्लड ग्लूकोज लेवल को कम करता है, पर ये रिसर्च अभी और बाकी है, चल रही है, पर हाँ इसका कोई साइड इफ़ेक्ट सामने नहीं आया है। तो आप इस तरह से एप्पल साइडर विनेगर को आपके खाने में शामिल कर सकते हैं और ब्लड ग्लूकोज लेवल को कम कर सकते हैं।
दोस्तों इसके बाद है अलसी के बीज। जी हाँ, अमेरिकन स्टडीज़ ये भी प्रूफ करती है कि आप अगर महीने भर तक रात को सोते वक्त एक चम्मच अलसी के बीजों को गर्म पानी के साथ लेते हैं तो आपकी फास्टिंग शुगर, जी हाँ, आपकी फास्टिंग शुगर में इम्प्रूवमेंट आएगा। ये आपके ब्लड ग्लूकोज लेवल को कम करेगी। तो आपको ये याद रखना है कि रात को सोते वक्त एक चम्मच अलसी के बीज गर्म पानी के साथ ज़रूर ले रहे हैं। दोस्तों आपको वीक में एक बार जाके आपका फास्टिंग और आफ्टर मील दोनों शुगर टेस्ट कराने हैं। इसके साथ आपको थोड़ा व्यायाम, थोड़ी एक्सरसाइज, हल्का फुल्का टहलने की ज़रूरत है। और इसके साथ एक चीज़ जो बहुत इंपॉर्टेंट है वो है स्ट्रेस मत लीजिए, टेंशन मत लीजिए, क्योंकि अगर आपने ऐसा किया तो दुनिया का कोई भी इलाज आप पे काम नहीं करेगा, आपका ब्लड ग्लूकोज लेवल कम नहीं होगा। तो जितना हो सके खुद को हैप्पी रखने की, खुश रखने की कोशिश कीजिए, लोगों से मिलिए, बातें कीजिए, घूमा कीजिए, रोज़ वॉक करने की आदत डालिए। दोस्तों अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को लाइक करना, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा ताकि जानकारी लोगों तक पहुंच सके। तो अगले वीडियो में आपसे फिर से मिलती हूँ, तब तक के लिए बाय बाय एवरीवन।